Hello, myself Garima pal. आज का केमिकल टेक्नोलॉजी सब्जेक्ट में हमारा टॉपिक है SSP and TSP. SSP mean single super phosphate and TSP mean triple super phosphate. Single super phosphate and triple super phosphate दोनों हमारे फर्टिलाइजर्स में यूज़ किए जाते हैं, मतलब कि ये दोनों ही हमारे उर्वरक में यूज़ किए जाते हैं। जो हमारी सॉइल होती है, सॉइल में फास्फोरस की कमी को दूर करने के लिए हम SSP एंड TSP का यूज़ करते हैं। सिंगल सुपर फॉस्फेट मतलब फास्फोरस एंड सल्फर को में का मिक्सर मिक्सर रहेगा हमारा, एंड ट्रिपल सुपर फॉस्फेट हमारा फास्फोरस की कमी को दूर करने के लिए यूज़ किया जाता है। सिंगल सुपर फॉस्फेट हमारा सबसे पुराना मिनरल फर्टिलाइजर्स है और इसका इस टाइम पे हमने क्या किया, इसको थोड़ा सा मॉडर्न किया है, इंडस्ट्री के पर्पज़ से भी यूज़ की, इसको थोड़ा मॉडर्न किया है। एंड रिक्वायरमेंट, पुराने ज़माने में सॉइल की रिक्वायरमेंट कुछ और होती थी, इस टाइम सॉइल की रिक्वायरमेंट कुछ और है। Reason effect of environment, environment में जैसे जैसे चेंजेस आता जाएगा तो सॉइल में न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी, तो उसको दूर करने के लिए हम फर्टिलाइजर्स को भी और इम्प्रूव करते रहते हैं। सिंगल सुपर फॉस्फेट में फास्फोरस की कमी कम कमी थी, मतलब कि फास्फोरस की जो प्रेजेंस थी वो हमारी बहुत कम थी, तो इसको बहुत से और फर्टिलाइजर्स ने रिप्लेस किया। और सब फर्टिलाइजर्स को छोड़ के हम यहाँ पे बात करेंगे ट्रिपल सुपर फॉस्फेट। नाम से ही पता चला है single super phosphate and triple super phosphate, मतलब कि जो हमारे ट्रिपल सुपर फॉस्फेट है वो हमारे सिंगल सुपर फॉस्फेट से तीन गुना ज़्यादा वर्केबल रहेगा। लिखा हुआ भी triple super phosphate is the more concentrated fertilizer than ordinary super phosphate. Ordinary super phosphate से, से बहुत ज़्यादा कंसनट्रेटेड फर्टिलाइज़र है, जिसमें हमारा 44 टू 51% P two O five available है, या फिर हम सीधे डायरेक्टली बोल सकते हैं सिंगल सुपर फॉस्फेट से तीन गुना ज़्यादा वर्केबल है, बहुत तीन गुना से ज़्यादा वो हमारा फॉस्फोरस की कमी को दूर करता है। Triple super phosphate also known as concentrated super phosphate. Single super phosphate से तीन गुना बढ़ के बल है, तो यानी कि बहुत ज़्यादा तीन गुना कार्य करता है। तो कंसनट्रेटेड सुपर फॉस्फेट भी उसका दूसरा नाम है, जिसमें हमारा 45 टू 50% मोनोकैल्शियम प्रेजेंस रहता है और वाटर सॉल्यूबल फॉस्फेट है यह हमारा। रॉ मटेरियल हम देख रहे हैं। सिंगल सुपर फॉस्फेट में हम phosphate rock and sulphuric acid लेते हैं। एक्वस फॉर्म में रिएक्शन हम देख ले रहे हैं। सबसे ऊपर वाली रिएक्शन आपकी सिंगल सुपर फॉस्फेट की है। Phosphate rock plus sulphuric acid equal single super phosphate plus hydrogen fluoride, मतलब कि हाइड्रोजन फ्लो हाइड्रोजन फ्लोराइड आपको एज अ बाई प्रोडक्ट मिलेगा। सेकंड आपका triple super phosphate. Triple super phosphate में phosphate rock plus phosphoric acid को रिएक्ट करके हम TSP बनाते हैं। Reaction phosphate rock plus phosphoric acid equal triple super phosphate plus hydrogen fluoride. Single super phosphate और ट्रिपल सुपर फॉस्फेट को अगर हम कंपेयर करें, सिंगल सुपर फॉस्फेट का फॉर्मूला आपका C A H four P O four two multiplication C A S O four and triple super phosphate का C A H four P O four two. Phosphorus आपका SSP पे सेवन टू नाइन परसेंट है। अब TSP हमारा ट्रिपल ट्रिपल सुपर फॉस्फेट यानी कि TSP triple super phosphate तीन गुना ज़्यादा होता है सिंगल सुपर फॉस्फेट से, तो इसमें हमारा फास्फोरस कंटेंट रहेगा twenty one to twenty seven percent. Super phosphate में सिंगल सुपर फॉस्फेट में पी टू ओ फाइव की मात्रा है सोलह से बीस परसेंट और ट्रिपल सुपर फॉस्फेट में है पैंतालीस percent. Calcium single super phosphate में अठारह से इक्कीस है और इस ट्रिपल सुपर फॉस्फेट में पंद्रह प्रतिशत है। एस हमारा सिंगल सुपर फॉस्फेट में ग्यारह से बारह है। पीएच की वैल्यू यहाँ पे बहुत मेंटेन करती है। पीएच क्या रहता है हमारा? पीएच से हम एसिड बेस न्यूट्रल मेजर करते हैं, तो हमारा SSP में दो से कम रहता है और TSP में हमारा एक से तीन रहेगा। ये आपका दोनों कंपेयर है SSP एंड TSP में, तो इससे हमें बिल्कुल क्लियर पता चल रहा है कि हाँ TSP हमारा मोर वर्केबल है on the against SSP single super phosphate. अब मेन हम आते हैं रिएक्शन पे, जो हमारा मेन वर्क है। यहाँ से हमारा रॉ मटेरियल जा रहा है। रॉ मटेरियल के बाद जो हमारी इतनी फ्लो सीट है, ये हमारी है SSP की सिंगल सुपर फॉस्फेट एंड हमारी जो ये नीचे पर केवल ये हमारी है TSP triple super phosphate. एक ही फ्लो सीट में दोनों दे रखी हैं, triple super phosphate and single super phosphate. आपसे एग्जाम में सिंगल सुपर फॉस्फेट पूछी जाएगी तो आप ऊपर वाली बनाओगे एंड ट्रिपल सुपर फॉस्फेट पूछी जाएगी तो आप ये नीचे लोअर वाली बनाएंगे। अभी हम सबसे पहले पढ़ते हैं single super phosphate. Single super phosphate हमने यहाँ से मटेरियल को डाला। मटेरियल हम क्या डालेंगे? फॉस्फेट रॉक, क्योंकि दोनों में क्या है? Phosphate rock. फॉस्फेट रॉक को हमने सबसे पहले डाला क्रशर में। क्रशर हमारा क्या करता है, जितने भी लार्ज पार्टिकल रहते हैं, लार्ज पार्टिकल को स्मॉल पार्टिकल में क्रश करता है, तोड़ता है। क्रशर में ले जाके हमने लार्ज फॉस्फेट रॉक को, मतलब पत्थर को, फॉस्फेट पत्थर को हमने स्मॉल पार्टिकल में, स्मॉल साइज में भी डिफाइन चेंज किया है। देन हम ले जाते हैं रिंग रोल मिल में। रिंग रोल मिल क्या करेगा, उसको पाउडर फॉर्म में चेंज कर देगा। हम ये बोल सकते हैं फाइन पार्टिकल में उसको चेंज कर दिया, फाइन पार्टिकल में क्रश कर देगा। फाइन पार्टिकल में क्रश करने के बाद हम इसको ले जाएंगे यहाँ से एरो साइक्लोन सेपरेटर में। साइक्लोन सेपरेटर आप ऑलरेडी पढ़ चुके होगे। साइक्लोन सेपरेटर क्या करता है, जैसे नाम है सेपरेट करना, साइक्लोन सेपरेटर सेपरेट करेगा यहाँ पे डस्ट पार्टिकल एंड हमारा फॉस्फेट रॉक को। डस्ट पार्टिकल में हमारे फॉस्फेट रॉक के पार्टिकल भी आएंगे जो मतलब बहुत ज़्यादा महीन होंगे, वो हमारे निकल जाएंगे। देन हमारा फॉस्फेट रॉक, फॉस्फेट रॉक को हमने फीडर में इनलेट कराया। जो हमारा फीडर है, फीडर हमारा क्या काम करता है, एक तरह से स्टोर करता है जो हमारे पार्टिकल्स जो हमको मिले हैं फॉस्फेट रॉक को। इसी में हमने sixty percent H two S O four को डाला है, क्योंकि जो आपका SSP बनेगा, SSP में दो रॉ मटेरियल है, phosphate rock and sulphuric acid. H two S O four को हमने सिक्सटी परसेंट में मिला दिया। इस पर लिखा हुआ है excess added if N H four two S O four if required is required. हम इसको एक्सेस भी मिला सकते हैं जब हमें N H four two S O four की रिक्वायरमेंट रहेगी। इस दोनों H two S O four and feeder को हम ले गए कंटिन्यूस ब्लेंडर में। कंटिन्यूस ब्लेंडर हमारा मिक्सिंग करने का काम करता है। यहाँ पे मिक्सिंग किसकी होगी? Phosphate rock and H two S O four, इन दोनों को मिक्स करके यहाँ पे रिएक्शन रहेगी। अब एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है twelve metre, near about twelve metre. अगर हमारा बारह से पंद्रह मीटर की ब्लेंडर की लेंथ है, then हमारा फ्लो रेट रहता है जीरो पॉइंट टू फाइव से zero point five metre पर मिनट। जीरो पॉइंट टू फाइव से जीरो पॉइंट फाइव मीटर प्रति मिनट का फ्लो रेट आपका रहेगा जब आपके ब्लेंडर की लेंथ बारह से पंद्रह मीटर के लगभग होगी। हमने रिएक्शन कराई थी। रिएक्शन करते टाइम हमारा जो एच एफ है, हाइड्रोफ्लोरिक एसिड, हमको मिला था, मतलब कि एज अ बाई प्रोडक्ट हमको एच एफ मिला था। इस एस एफ को हम ले जाएंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक पार्टिसिपेटर। इलेक्ट्रोस्टैटिक पार्टिसिपेटर में हमने एच टू ओ से उसको वॉश कराया। एच टू ओ से वॉश कराने पर जो एच एफ और S I P O four मिला था, यहाँ पे हमने फ्लोरिक को अलग सेपरेट कर लिया और जो बेंट गैस थी सी ओ टू वो हमने अलग रिएक्ट अलग हमने निकाल दी। यहाँ पे हम के ये तो जितना था सी ओ टू हमने अलग इन्वायरमेंट में निकाल ली या फिर हमें और कहीं इंडस्ट्री में ज़रूरत है तो स्टोर करके निकाल ली और इधर हमने एफ निकाल ली। अब ये एच एफ तो आपका सेपरेट हो गया। इसके बाद आपका बचा, इसके बाद जो हमारी मिक्सिंग हुई थी SSP की, SSP आपको यहाँ पे मिल गया ब्लेंडर में। अब जिस रूप में आपको मिला है, जिस फॉर्म में आपको SSP मिला है, आप उस फॉर्म में स्टोर तो कर नहीं सकते हो। स्टोर करने के लिए आप इसमें और प्रोसेस करोगे। यहाँ पे एक लगा है डैन और सीलो ट्वेंटी फोर आवर स्टोरेज। पुराने ज़माने में क्या होता था, हम मिक्सिंग करने के बाद इसको चौबीस घंटे के लिए छोड़ देते थे। चौबीस घंटे छोड़ने के बाद हम इसको ले जाते थे रोटी ग्रैनुलर में। लेकिन एट अ प्रेजेंट टाइम हम क्या करते हैं, हम इसको डायरेक्ट रोटी ग्रैनुलर में ले जाते हैं। यहाँ पे रोटी ग्रैनुलर में हम क्या करते हैं, वाटर का स्प्रे कराते हैं। अगर हमें N H four T N H four two S O four को अगर हम बना रहे हैं तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एन एच थ्री का स्प्रे कराते हैं। Sulphuric acid H two O and हम एन एच थ्री का स्प्रे कराएं, सल्फ्यूरिक एसिड का लॉस होता है यहाँ पर। अगर हम स्टोर कराते हैं तो, तो क्या होता है, हमें सल्फ्यूरिक एसिड का उसमें रहता है। अगर हम डायरेक्ट डालते हैं रोटी ग्राइंडर में तो हमारा सल्फ्यूरिक एसिड की यहाँ पे कमी हो जाती है रोटी ग्राइंडर। सल्फ्यूरिक एसिड की कमी को दूर करने के लिए हम यहाँ पे N H three and H two का हम स्प्रे कराते रहते हैं। रोटी ग्रैनुलर में हमारा क्या होता है, हमारे क्रिस्टल फॉर्म में आ जाता है। जो भी हमारा SSP है, जो SSP आपको हल्का कंसनट्रेटेड फॉर्म में यहाँ पे डीन और सोलो से मिला है या फिर कंटिन्यूस ब्लेंडर से हमने डायरेक्ट लिया है, तो रोटी ग्रैनुलर में वो हमारा क्रिस्टल फॉर्म में, सॉरी ग्रैनुलर फॉर्म में मिल जाता है। ग्रैनुलर और क्रिस्टल बात एक ही है कि यहाँ दानेदार रूप में मिल जाता है। ग्रैनुलर भी आपका दानेदार होता है, क्रिस्टल भी हमारा दानेदार है। जैसे कि आपकी चीनी है, चीनी तो मतलब एक एग्जांपल बता रहे हैं जो आप डेली यूज़ में देखते हैं, तो इसी टाइप के ग्रैनुलर में आपको दानेदार में SSP मिल जाता है। अब यहाँ पे क्या किया था हमने, वाटर का स्प्रे कराया था। वाटर का स्प्रे किया था यानी कि जब आपका ग्रैनुलर में वो रोटेट हुआ है, रोटेट होने के बाद क्रिस्टल बने हैं, उसमें कुछ ना कुछ मॉइस्चर होगा, उस मॉइस्चर को रिमूव करने के लिए हम रोटी ड्रायर में ले जाते हैं। रो किसी भी चीज़ को ड्राई करने के लिए हम क्या करते हैं, उसको गर्म करते हैं। गर्म क्यों करेंगे, वाटर है हमारा, जैसे ही गर्म करेंगे वो हमारे इवापोरेट होना शुरू है। तो यहाँ पे हॉट एयर को हम पास करा के रोटी ग्रैनुलर से पास कराते हैं। रोटी ग्रैनुलर से पास करा के जितना भी मॉइस्चर हो रहता है उसका SSP का, उस SSP का मॉइस्चर हमारा रिमूव हो जाता है। Super phosphate, single super phosphate हमारा बैगिंग एंड शिपिंग के लिए तैयार हो जाता है। रोटी ग्रैनुलर में अगर आपके कोई भी और पार्टिकल्स हैं या फाइन पार्टिकल्स हैं आपको लग रहा है, तो हम उसको दोबारा से साइक्लोन में ले जाते हैं। साइक्लोन में ले जाके हम उसको सेपरेट करते हैं एंड सेपरेट करके हम उसको 24 आवर के लिए फिर से स्टोर करके, सॉरी, तो हम उसको डायरेक्ट फिर रोटी की ग्रैनुलर में ले जाते हैं, स्टोर नहीं करते हैं।
यहाँ तो हमको SSP मिल गया। अब दूसरी हमारी प्रोसेस आती है TSP. TSP हमारे क्यों यूज़ होता है? TSP फॉस्फोरस की कमी के लिए दूर करने के लिए यूज़ होता है। यहाँ पे हमने क्या किया था, फॉस्फेट रॉक को क्रशर में ले गए थे, जो लार्ज पार्टिकल थे उनको हमने स्मॉल पार्टिकल में सेपरेट किया, देन हमने रिंग रोल मिल में उसको पाउडर फॉर्म में चेंज कर लिया। पाउडर फॉर्म में चेंज करने के बाद हम इसको ले गए फीडर में, यानी कि हमने यहाँ पे फीड किया है, फीडर यानी फीड करना, यहाँ पे हमने फीड किया और 75% S three P O four को यहाँ पे हमारा टेम्परेचर रहता है स्टीम का 65 डिग्री सेल्सियस, 65 डिग्री सेल्सियस पे स्टीम के थ्रू हम इसको पास कराते हुए 75% एस थ्री पी ओ फोर को यहाँ पे हम फीड कराते हैं। फीड कराने के बाद हम इसको ले गए continuous belt reactor. Continuous belt reactor में हमारी होती है रिएक्शन, और रिएक्शन होके हमको यहाँ पे मिलता है TSP, triple super phosphate. Triple super phosphate के हमको मिलेगा। देन हम उसको सेम प्रोसेस जो हमने ऊपर की थी, हम इसको ले जाएंगे रोटी ग्रैनुलर में। रोटेटरी ग्रैनुलर में हम इसको ग्रैनुलर फॉर्म में चेंज करेंगे। ग्रैनुलर फॉर्म में चेंज करने के लिए हमने वाटर एंड अमोनिया का स्प्रे कराया है। देन हम इसको रोटी ड्रायर में ले जाएंगे। रोटी ड्रायर में ड्राई करने के लिए हमको हॉट एयर की ज़रूरत पड़ेगी। हॉट एयर को हमने इनलेट किया। उसके बाद जितने भी आपके फाइन पार्टिकल्स है या फिर आपका जो जितना एक्सेस फॉर्म में रहा जी, या फिर जो हाईली मूवेबल पार्टिकल है जो बहुत ज़्यादा मूव कर रहे हैं, मूव तभी करेंगे जब वो हल्के होंगे, वो हमारे साइक्लोन सेपरेटर में ले जाके हम उसको फाइन रिसाइकल करके दोबारा हम उसको रोटी के, के ग्रैनुलर में इन करके हम उसको क्रिस्टल फॉर्म में चेंज कर देते हैं। और यहाँ पे जो हमारा ट्रिपल सुपर फॉस्फेट मिलता है वो हमारा बैगिंग एंड शिपिंग के लिए तैयार हो जाता है। इस तरीके से जो हमारा TSP एंड SSP की आपकी फ्लो शीट रहती है। और TSP एंड SSP के प्लांट्स, हमारा जो सबसे बड़ा प्लांट्स है वो है हमारा बोहरा इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जो हमारा उदयपुर राजस्थान में है। Thank you so much. आपको कोई भी डाउट हो आप उसको कमेंट सेक्शन में लिखिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.